दोस्तों, अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel play edit solution में। इस चैनल पे मिलता है आपको सोल्यूशन के साथ साथ विश्वास भी। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आपको वीडियो मिक्सिंग से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम हार्डवेयर से संबंधित हो या फिर सॉफ्टवेयर से संबंधित, आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल करिए और सोल्यूशन लीजिए बिल्कुल फ्री।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर हमारे YouTube channel play edit solution में। और आज का वीडियो मैं काफ़ी छोटा बनाने के मूड में हूँ क्योंकि समय कम है और काम कई सारा है। सबसे पहले आप लोगों को ये जानकारी देंगे कि एक सर हैं सुमित नायक जी, जो कि सुंदरगढ़ उड़ीसा के रहने वाले हैं और उनका मुझे एक कोर i7 pc बना करके यहाँ से पार्सल से भेजनी है। कुछ भी बताने से पहले मैं सबसे पहले उनका यहाँ पे आपको फोटो दिखा रहा हूँ, एक फोटो आपको दिखाई दे रही होगी। ये हमारे सुमित नायक जी हैं, इनको ही आज की PC Build करके मुझे भेजनी है। बढ़ते क्रम में आपको एक दूसरा स्क्रीनशॉट यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा जो कि कंप्लीट एड्रेस है, व्हाट्सएप पे आया था, मैंने उसको क्रॉप करके आपको लगाया हुआ है देखने के लिए, ताकि आप अगर सुंदरगढ़ उड़ीसा के हैं या उड़ीसा में कहीं के भी हैं तो आप इस एड्रेस को बेहतर तरीके से जानते होंगे। आज का जो PC Build हो रहा है वो इसी एड्रेस पे मुझे पार्सल से भेजनी है। और ये जो हमारे भाई साहब हैं जिनका कि मैंने अभी आपको नाम बताया, सुमित नायक जी, ये उन्हीं का एड्रेस है, उसी एड्रेस पे आज का ये पीसी जाना है। और बढ़ते क्रम में आपको एक तीसरा स्क्रीनशॉट यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। इनका टोटल हमारे पास अस्सी हजार रुपए एडवांस है, जिसमें सबसे पहले उन्होंने बीस हजार भेजी थी और दूसरा पेमेंट यहाँ पे इनका साठ हजार रुपए का आया था, सामने दिख पा रहा होगा। देर ना करते हुए बताना चाहेंगे दोस्तों कि आज का जो मशीन बनने वाला है ये वीडियो एडिटिंग के लिए बहुत ही पावरफुल मशीन बनाने वाले हैं। बत्तीस जीबी रैम के साथ दो सौ पचास जीबी एस एस डी, एक वन टीबी की अलग से हम एस एस डी लगाने वाले हैं डेटा प्रोसेसिंग के लिए, और एक टू टीबी की हार्ड ड्राइव रहेगी जिसमें कि पूरा कंप्लीट वीडियो एडिटिंग का डेटा रहेगा। बड़ा वाला सीपीयू कूलर लगा रहे हैं, एक सौ बीस एम एम का आरजीबी कैबिनेट लगा रहे हैं, छह सौ पचास वाट की supply. Total machine manual BIOS setting पे हमको बना करके भेजनी है और इस मशीन में एक घंटे का रेंडर अधिक से अधिक छह से सात मिनट में हो जाएगा, हो जाता है, उसमें कहीं से कोई संदेह वाली बात नहीं है क्योंकि सारे सिलेक्टेड आइटम है, सिलेक्टेड पार्ट है और मैनुअल बायोस सेटिंग पे बहुत ही गजब का रिजल्ट आता है। देर न करते हुए सीधा PC Build करते हैं और PC Build करने के बाद सुमित नायक जी को फोन लगाएंगे। फोन लगाने के बाद उनके द्वारा जो जानकारी प्राप्त होगी कि वो कौन है, कहाँ के रहने वाले हैं, कैसे मुझे जानते हैं, कैसे पता लगा, कितना उन्होंने एडवांस डाला था वगैरह वगैरह, जो भी सच्चाई होगी इस वीडियो में आगे आपको कवर करेंगे, बताएंगे और पूरी जानकारी हम देंगे। तो सबसे पहले PC Build कर लेते हैं, उसके बाद बाकी का प्रोसेस हम आगे आपको करके बताते हैं। दोस्तों ये है आज का मदरबोर्ड जो कि सुमित नायक जी को देने वाले हैं और मदरबोर्ड काफी जबरदस्त है। इस मदरबोर्ड की वजन लगभग ढाई तीन किलो के आसपास होगी। और मेरे पास स्टूडियो पे कई सारे मेरे भैया लोग आए हुए हैं जिनको कि मशीन में प्रॉब्लम है। एक बार कैमरा पीछे घुमाइए, इनमें से किसी एक साहब को बुलाना चाहेंगे, एक दो लोग आइए मेरे पास, थोड़ा सा निवेदन है आप लोगों से, आइए जरा सा।
ये मदरबोर्ड एक बार आप, क्योंकि ये जाना है उड़ीसा, जैसा कि आप लोग भी देख रहे हैं, वीडियो सुन रहे होंगे, इस मदरबोर्ड के एक बार आप हाथ में लेकर के देखिए किसकी मजबूती और जो बना, क्योंकि अभी दमदार है।
वज़न है हाँ काफ़ी वज़न है दमदार है।
आप, आपका मशीन तो अभी खुला नहीं है, मशीन एक बार दिखाइए वहाँ पे, दोनों भैया का मशीन यहाँ पे पैक करके रखा हुआ है। आपकी मशीन हम नहीं, नहीं देखे हैं, लेकिन इस बात के लिए हम पूरी गारंटी देते हैं कि ऐसा मदरबोर्ड आपकी मशीन में नहीं लगा होगा।
नहीं लगा
नहीं लगा।
सही है ना? एक बार भाई साहब को हाथ में दीजिए, कैसा फील हो रहा है सर?
सही है।
दम है?
ज़रूर है इसमें। हम लोगों से ऐसा नहीं है मतलब।
यही वजह है कि play edit solution के जलवे टाइट है भाई साहब। काम से कभी भी हम समझौता नहीं करते और क्वालिटी से कभी भी समझौता नहीं करते, और यही वजह है कि इतने दूर दूर से लोग मुझे पसंद करते हैं और लोग ऑर्डर देते हैं पीसी के लिए।
सही।
कैसा लग रहा है सर? मस्त है ना?
बढ़िया है सर।
बहुत जबरदस्त। इसमें कोर आई नाइन प्रोसेसर भी अगर आप लगा देंगे तो कोई भी फर्क नहीं पड़ना। चार M dot two N V M E S S D आप यहाँ पे लगा सकते हैं, चार रैम लगा सकते हैं, तीन ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं, उन्नीस फेस का फुल इसका डिजिटल वी आर एम है, बैक पैनल में यू एस बी के कई सारे ऑप्शन है, एच डी एम आई है, डिस्प्ले पोर्ट है और यहाँ पे टाइप सी है। और इंटरनेट के लिए अगर केबल से चलाएंगे तो टू पॉइंट फाइव जी का नया सपोर्ट इसमें मिलेगा। मदरबोर्ड काफी जबरदस्त है। ऑडियो के लिए अलग से इसका एम्पलीफायर सेक्शन बना रखी है कंपनी ने, ऑडियो बहुत क्लीन मिलेगी। यूएसबी में थ्री पॉइंट टू का सपोर्ट है, मतलब कि जितना भी हम बताएं इस मदरबोर्ड के लिए उतना कम है। बहुत जबरदस्त मदरबोर्ड है क्योंकि समय कम है और भाई साहब लोगों का भी काम करना है। हमको लग रहा है कि दो बज रहे होंगे सर, क्यों दो बजने वाले हैं। देर ना करते हुए हम फटाफट PC Build करेंगे। अब बढ़ेंगे आगे और हम आपको बताएंगे कि आज का जो प्रोसेसर है वो कौन सा है। बारह सात सौ के प्रोसेसर के साथ आज का मशीन हम बिल्ड करने वाले हैं। दोस्तों ये है प्रोसेसर बारह सात सौ के, पूरा कंप्लीट सील पैक है ये, हर तरफ से हम आपको दिखा देंगे। और, और कुछ भाई साहब यहाँ भी बैठे हुए हैं, वो भी इस वीडियो को देख रहे होंगे तो वो भी जज कर रहे होंगे कि हाँ सर जी के काम में ईमानदारी है या फिर नहीं है। चलिए हम यहाँ पे प्रोसेसर को बाहर निकाल लेंगे।
पूरी बात बताइए।
दोस्तों प्रोसेसर हमने लगा लिया बहुत ही शानदार तरीके से। अब इसमें हम लगाएंगे रैम। रैम लगा रहे हैं आज अब बत्तीस जीबी का, टोटल आठ आठ जीबी की चार स्टिक रैम जो हम यूज कर रहे हैं आज बहुत ही शानदार रैम यूज कर रहे हैं। प्रोसेसिंग बहुत फास्ट है। कुछ भी बताने से पहले एक बार हम रैम आपको निकाल के बाहर दिखाते हैं। दोस्तों ये है आज का हमारा रैम, आठ आठ जीबी की चार स्टिक और हाई स्पीड रैम है। एक एक करके हम यहाँ पे स्लॉट लगा लेंगे, अपना लॉक कर लेंगे। प्रोसेसर और रैम लगने के बाद हम यहाँ पे लगाएंगे दो सौ पचास G B S S D, M dot two N V M E और एक वन टी बी की एस एस डी अलग से लगानी है डेटा प्रोसेसिंग के लिए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे चार M dot two N V M E S S D लगा सकते हैं, तीन इसके नीचे और एक यहाँ पे। कैप एक बार पहले हम हटा लेते हैं, वापस आपको एस एस डी के बारे में भी जानकारी देते हैं। तो पहले यहाँ पे पेच लगा हुआ है, ये हम हटा लेंगे। यह है आज का हमारा एस एस डी जिसमें एक, अ, सी ड्राइव के लिए दो सौ पचास जी बी है और एक जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ वन टी बी का है। तो वन बाई वन हम इसे लगा लेंगे।
ये दो सौ पचास जी बी का हीट सिंक है, ये नीचे एक यहाँ पे टेप लगा हुआ है, ये हटा देंगे। और ये थर्मल पेस्ट है, इसके ऊपर हम अप्लाई कर देंगे ताकि हीट जो है इसके अंदर आ जाएगी। ये कंपनी ने इसीलिए दे रखा हुआ है ताकि हीट जो है ये सोख लेगा। और एक हमारा ये बड़ा वाला प्लेट है, तो इसके नीचे भी यहाँ पे एक थर्मल पेस्ट हम हटा लेंगे, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे तीन लगती है, एक लगा रहे तो एक हटाएंगे, दो छोड़ देंगे, बैठा लेंगे इसके ऊपर। दोस्तों हमारा प्रोसेसर, रैम और दो सौ पचास जी बी एस एस डी और एक वन टी बी के एस एस डी, ये हमने कर लिया इंस्टॉल। अब बढ़ते क्रम में इसमें हम लगाएंगे अपना एक सौ बीस एम एम का बड़ा वाला C P U cooler. C P U cooler कौन सा लगा रहे हैं, किस कंपनी का लगा रहे हैं, साइज क्या है, ये पूरी जानकारी एक बार उसे हम बाहर निकालते हैं फिर आपको बताते हैं। ये है आज का हमारा C P U cooler, एक सौ बीस एम एम का बड़ा साइज में इसका फैन है और ये हाई आरपीएम फैन है, प्लस आरजीबी भी है और इसका बेस वगैरह काफी शानदार है। हीटिंग बहुत ही बढ़िया तरीके से ये अपने अंदर सोख लेता है और पहले जो हम सीपीयू कूलर यूज करते थे उसके मुकाबले ये काफी बढ़िया है, बेस्ट है। साथ ही साथ इसके साथ एक पैकेट मिलती है जिसमें कि पूरा कंप्लीट इसका मटेरियल है माउंट करने के लिए। तो ये पूरा कंप्लीट हम इसके ऊपर माउंट कर लेते हैं। माउंट करने के बाद वापस एक बार हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि माउंट करते हुए ये वीडियो काफी लंबी हो जाएगी, तो कंप्लीट इंस्टॉल करते हैं, वापस एक बार हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों फैन हमने इंस्टॉल कर लिया हुआ है, सीपीयू कूलर और मदरबोर्ड काफी जबरदस्त लग रही है और उठाने के बाद तो एक अलग ही फीलिंग आ रही है। देखने में भी काफी शानदार है। कोर आई नाइन मशीन भी इस तरीके से लोग नहीं बनाते हैं जितना मन से हम कोर आई सेवन बनाते हैं। फिलहाल आप उठा करके नहीं देख पा रहे हैं तो फिर उन्हीं भाई लोगों को बुलाएंगे जिनको एक बार बुलाए थे। भैया जी एक बार और आइए, हम कष्ट देंगे आप लोगों को। आइए सर, ये माउंट हो गया है, आप लोग तो यहीं बैठे हुए हैं, एक बार लीजिए हाथ पे, इसको फील करिए कैसा लग रहा है सर।
बहुत बढ़िया लग रहा है और बहुत वज़न भी है।
जबरदस्त है, क्या लग रहा है, कैसा चलेगा मशीन?
बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। बहुत बढ़िया चलेगा ये।
एक बार भैया जी को हाथ में दीजिए, कैसा महसूस हो रहा है सर?
मशीन तो अच्छी है और बहुत बढ़िया लग रहा है।
आप लोग पहली बार आए हैं मेरे स्टूडियो पे,
जी।
हाँ पहली बार।
अभी तक तो आप लोग हमको यूट्यूब पे देख रहे थे,
यूट्यूब से।
जी जी बिल्कुल।
अभी यहाँ पे आकर के कैसा फील हो रहा है कि सर जी का नेचर वाइज कैसे हैं वो, या काम उनका, मतलब काम भी आपके हाथ में ही है और जब से ये मशीन बिल्ड हो रही है तब से आप बैठे ही हैं, कैसा लग रहा है काम देख करके?
काम सर बढ़िया है सर आप जी।
बहुत बढ़िया लग रहा है काम करने का तरीका भी आपका बहुत बढ़िया है।
बहुत बढ़िया।
शानदार है।
जी जी।
चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। और भैया भैया जी लोगों का भी काम पूरा कंप्लीट बाकी है, इस मशीन के बाद इनको लगाएंगे, पंद्रह मिनट का काम इसमें और है। तो यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे ये आज कैबिनेट हम देने वाले हैं भैया जी को। बहुत ही शानदार कैबिनेट है, तीन फैन आगे से लगा हुआ है, फुल आरजीबी है, एक सौ बीस एम एम का, पीछे एक फैन और लगी हुई है एक सौ बीस एम एम का बड़ा वाला, साइड में पूरा ट्रांसपेरेंट ग्लास है, पीसी काफी सुंदर लगेगी। ये लगा करके हम वापस एक बार कैमरे पे आते हैं और पूरी जानकारी हम आपको देते हैं कि सामान किस तरीके से लगाई गई है। और दो फैन ऊपर लगाने हैं, एक यहाँ पे आप सप्लाई देख रहे होंगे छह सौ पचास वाट का वो लगाना है, पूरा कंप्लीट एक टू टीबी का हार्ड ड्राइव, डेटा स्टोरेज के लिए वीडियो एडिटिंग का डेटा के साथ मुझे लगाना है। तो ये सारा कर लेते हैं, वापस कैमरे पे आकर के हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों सुमित नायक जी की पीसी पूरी तरीके से कंप्लीट है और मैंने कंप्लीट वायरिंग वगैरह करके ग्लास लगा दिया है और इधर से ढक्कन भी लगा दी है। बाकी जानकारी हम देंगे आपको बाद में। सबसे पहले हम चेक कराएंगे आपको इसकी आरजीबी। मशीन काफी सुंदर है, काफी खूबसूरत है। और जैसा कि सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि जो सीपीयू कूलर है हमारा बड़ा वाला है 120 एमएम का, पीछे एक जो फैन आप देख रहे होंगे ये भी बड़ा वाला है 120 एमएम का। टॉप में फैन लगे हुए हैं, ये भी मेरा बड़ा वाला है 120 बीस एमएम का दो फैन। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप फ्रंट में देख पा रहे होंगे एक सौ बीस बीस एमएम के तीन फैन लगे हुए हैं। पूरी मशीन हवादार है और आपके कमरे में एसी हो ना हो, आप 24 घंटा इस पर एडिटिंग करिए, 24 घंटे मिक्सिंग करिए, 24 घंटे रेंडर लगा के आप काम करिए, आपके पीसी को कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, इसके बाल भी बांका नहीं होंगे। पीसी काफी खूबसूरत है और इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। अंदर जैसा कि आप देख पा रहे होंगे सारे के सारे वायर पीछे के साइड है, एकदम पीसी आपका चमकता हुआ दिखाई दे रहा होगा। पीसी के एक बार हम आपको जानकारी दे दें तो पाँच सौ जीबी की एसएसडी लगी है सी ड्राइव के लिए, एक वन टीबी एसएसडी अलग से है, टू टेराबाइट का हार्ड ड्राइव है, बत्तीस जीबी रैम, मदरबोर्ड आप देख ही रहे होंगे जेड छह सौ नब्बे का सीरीज मदरबोर्ड है गीगाबाइट का। और पीसी काफी दमदार है। एक घंटे का रेंडर छः से साढ़े छः मिनट में आपका पूरा कर देगा कंप्लीट। और टाइमलाइन डायरेक्ट प्ले करिए, कहीं भी आपको बफरिंग देखने को नहीं मिलेगी। बाकी बातें हम बाद में करेंगे, अब सीधा लेते हैं लाइन पे सुमित जी को कि जिनका ये पीसी है।
आया सर?
नमस्कार नमस्कार सुमित जी, क्या हाल चाल?
नमस्कार नमस्कार सर। ठीक है सर जी।
अच्छा, पीसी की सबसे पहले हम आपको फोटो दिखा दे भाई, आप बड़ा उत्सुक होंगे पीसी देखने के लिए।
हाँ सर, बहुत बहुत ज़्यादा। ये वाला है?
हाँ, ये वाला है, बत्तीस जीबी रैम के साथ, फुल आरजीबी एकदम।
अच्छा।
फ्रंट में भी आरजीबी है, टॉप में भी आरजीबी मैंने लगाया हुआ है, हर तरफ आरजीबी आरजीबी और फ्रंट में भी आरजीबी।
अच्छा सर।
मशीन की स्पीड काफ़ी अच्छी है, बहुत ही शानदार। और बत्तीस जीबी रैम लगा हुआ है, एसएसडी वगैरह जो भी आपने बोला था हमने सारा लगा करके पूरा कंप्लीट कर दिया है मशीन।
अच्छा सर, फ्री टाइम में लगा दिए तो?
हाँ हाँ, लगा दिया हूँ। और ये अभी पार्सल निकल जाएगी आधे पौने घंटे में।
ठीक सर।
अब जानकारी हमको ये दीजिए, क्योंकि यूट्यूब के लिए वीडियो शूट हो रही है, आप भी जानते हैं, तो दर्शक जो देख रहे हैं वो जानना चाहते हैं कि आपका नाम क्या है और आप कहाँ के रहने वाले हैं।
<coughs> मेरा नाम सुमित कुमार नाइक है।
जी।
मैं सुंदरगढ़ उड़ीसा से हूँ।
अच्छा अच्छा,
लगभग सत्रह सौ किलोमीटर डिस्टेंस है ये।
यहाँ से।
और मैं आपका यूट्यूब देख के मुझे बहुत ठीक ठाक लगा, तो एक तो पीसी बनवाना था, इसलिए आपको बोला मैं।
जी जी। पीसी बहुत शानदार बनी है, आप इसको डब्बे से निकालेंगे तो उसको देख करके मजा आ जाएगा,
ठीक है सर जी।
इतनी शानदार। अच्छा, एक चीज़ ये बताइए सुमित जी कि आ, आपको किसी ने बताया कि आपने डायरेक्ट यूट्यूब पे ही मुझे देखा?
हाँ। नहीं सर, मैं डायरेक्ट यूट्यूब पे ही आपको यूट्यूब पे देखा और वो ऑर्डर फॉर्डर ले रहे थे, वो वो भी देखा, तो चलो एक बार करके देखते हैं बोला।
डायरेक्ट पे देखा, अच्छा ठीक है। हम्म, बिल्कुल नहीं, मेरा काम बड़ा साफ सुथरा है और आप वीडियो मैं भी देखे हैं और यहाँ भी आप देख रहे हैं। फिर आपकी भी जैसे लोगों की वीडियो आपने देखा था तो आपकी भी इंटरव्यू जो हो रही है वो यूट्यूब पे हम डालेंगे और बिल्कुल साफ़ सुथरा हमारा काम है, कहीं से कोई छिपाने वाला काम नहीं रहता हमारा।
हाँ सर जी।
चलिए ठीक है। अब एक चीज़ ये बताइए सुमित जी कि आपने जो एडवांस पेमेंट शुरू में डाले थे, आपने कितने भेजे थे मुझे?
पहला दिन में बीस हज़ार उसका नेक्स्ट दिन साठ हज़ार।
मैंने स्क्रीनशॉट दिखाया है वीडियो में, लेकिन फिर भी मैं एक बार आपसे जानना चाहता हूँ ताकि लोगों को ये पता लग जाए कि भाई जो सर जी का जो जानकारी देते हैं वो पूरा क्लियर है, कहीं से कोई धोखाधड़ी नहीं रहती।
नहीं नहीं धोखा फोखा कुछ नहीं है।
<laughs> चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद सुमित जी।
पूरा क्लियर है।
और नई पीसी की आपको जाने से पहले हम आपको शुभकामना दे देते हैं, ठीक है। बाकी इसको पार्सल निकालने के अभी पैकिंग वगैरह करके इसको हम रख दिए थे, लेकिन फिर निकाले हम आपको दिखाने के लिए।
Thank you sir.
तो डब्बा डब्बा का फोटो भी हम आपको भेज देते हैं, आपका एड्रेस दिखा देते हैं, एड्रेस डन कर दीजिएगा तो हम पार्सल निकाल देते हैं आपका, ठीक है।
हाँ सर। ठीक है सर ठीक है सर।
नमस्कार
नमस्कार सर जी नमस्कार।
दोस्तों, ये सुमित नायक जी हैं जिनका कि ये पीसी बनकर के जाने वाला है। और मेरा काम बिल्कुल साफ सुथरा रहता है दोस्तों, कुछ भी अंधेरे में रख के मैं काम नहीं करता, कुछ छिपाने वाला चीज़ नहीं रहती है। पीसी जिनका बना हुआ है, पीसी भी दिखाते हैं, पीसी में क्या लगा है वो भी बताते हैं, पीसी किनको जाएगी उनका पूरा कंप्लीट एड्रेस, उनका फोटो, उनका मोबाइल नंबर, उनका पेमेंट का स्क्रीनशॉट वगैरह सब कुछ। आप भी अगर पीसी बनवा करके मंगवाना चाहते हैं और भारत में आप कहीं से भी हैं तो आप ऑर्डर करके घर बैठे बजट पीसी बनवा करके मंगवा सकते हैं। मेरे द्वारा बनाया गया पीसी बिल्कुल स्मूथ चलती है, टाइम डन बिल्कुल स्मूथ चलती है और रेंडर भी फास्ट होता है। और भारत में आप कहीं भी रहेंगे पार्सल से हम भेजते हैं, ये भी पीसी पार्सल से ही जाने वाली है। और Video Editing की बात कर लें तो 2023 का नया वाला डेटा मेरा लॉन्च है। अगर आप मंगवाना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप करके मेरे से जानकारी ले सकते हैं या मुझे कॉल करके मेरे से बात कर सकते हैं, पूरी जानकारी मिल जाएगी। अब एक सवाल आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि सर मैं भी चाह तो रहा हूँ कि Video Editing की दुनिया में आऊँ, लेकिन मुझे Video Editing करना नहीं आता। मैं कंप्यूटर भी बनवा लूंगा, डेटा भी Video Editing का मैं खरीद लूंगा, पर मैं काम कैसे करूंगा? तो उसके लिए मेरे पास Video Editing की पूरी कंप्लीट ट्यूटोरियल है जो कि आपको फ्री में मिलेगी। उसके एक भी रुपये आपको चार्ज नहीं देने हैं। आप उसको देख करके दो से तीन दिन में Video Editing करना स्टार्ट कर देंगे और बहुत ही कम समय में आप एक बढ़िया नाम बना लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, कंप्लीट इस पीसी को पैक करते हैं और पीसी को पैक करने के बाद हम वापस एक बार कैमरे पे आते हैं और इसके साथ क्या-क्या और सामान जाने वाला है ये पूरी जानकारी हम आपको आगे देते हैं। ये एक इनका पावर केबल है और एक ये इनका डोंगल है, ठीक है। ये हमने लगा दिया हुआ है, इसे बंद कर देंगे। दोस्तों पीसी के अंदर डोंगल और केबल हमने डाल दिया हुआ है पूरी तरीके से। इसे अब हम बबल्स वाली पन्नी से कवर करेंगे तीन लेयर में, और बबल्स वाली पन्नी लगभग इस पर सत्तर मीटर लपेटी जाएगी। इतनी मोटी लेयर चारों तरफ से लगा करके पैक करके टेप मार करके वापस इसको हम पार्सल से आगे भेजेंगे। लेकिन पार्सल में लगाने से पहले पूरी कंप्लीट इसकी पैकिंग हम आपको दिखाएंगे ताकि आपके मन में इस बात का संदेह ना रहे कि पता नहीं सर जी पीसी बना करके भेजते हैं तो सुरक्षित पहुंचता भी है कि नहीं पहुंचता है। तो ये संदेह पहले दूर करना ज़रूरी है। तो कंप्लीट पैकिंग करके वापस कैमरे पे आते हैं। दोस्तों, सुमित जी की जो पीसी है वो कंप्लीट पैकिंग हो गई है। पैकिंग मैं इसलिए आपको सामने दिखा रहा हूँ ताकि आपको ये पता चल जाए कि पार्सल से जो पीसी play edit solution से भेजी जाती है वो किस तरीके से पैक की जाती है, क्योंकि आपके मन में ये संदेश चल रहा होगा कि क्या पता पीसी डैमेज हो जाए रास्ते में। तो सबसे पहले मैं इसको एक बार पटक करके आपको दिखाना चाहूँगा। ये पूरा फुटबॉल की तरह है और काफ़ी मोटी इसकी जो पैकिंग है वो जब बहुत ही ज़बरदस्त है, काफ़ी स्पंजी है और कई सारे लेयर में ये पैक किए जाते हैं। लगभग तीन लेयर में ये पैक होता है और इतना मोटा लेयर है। आप इसकी साइज़ देख करके वैसे ही अनुमान लगा सकते हैं कि कितना इस पर लपेटा गया है। ये पूरी तरीके से सुरक्षित है और ये है इनका ऊपर कंप्लीट एड्रेस, जिस एड्रेस पर ये पार्सल जाना है उड़ीसा, और नीचे हमारा एड्रेस है। इस पार्सल को हम लगाने से पहले आपको ये बताना चाहेंगे कि आप भी अगर पीसी बनवा करके मंगवाना चाहते हैं, भारत में कहीं से भी आप हों, आप मुझे ऑर्डर कर सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। और जैसा कि ये कोर आई सेवन मशीन है और इक्यानवे हज़ार सात सौ रुपये की कंप्यूटर है ये, एक घंटे का रेंडर इस मशीन में साढ़े छः से सात मिनट के अंदर हो जाता है, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ। और जिनका पीसी था उनको भी मैंने वीडियो कॉल करके जानकारी दे दिया हुआ है। पीसी का जो ये पैकेट है इसको हम लेकर चलते हैं पार्सल लगाने के लिए, और पार्सल लगाने के बाद इसकी एक पर्ची मिलेगी, उस पर्ची को हम इस वीडियो के लास्ट में लगा देंगे। इस वजह से लगाएंगे कि ताकि आपके दिमाग में अगर ये संदेह चल रहा हो कि पता नहीं सर जी पार्सल लगाते भी हैं कि नहीं लगाते हैं, क्या कोई फर्जी पैकेट रखा हुआ है, मतलब एक संदेह, तो आप उस पर्ची पर ट्रैकिंग आईडी रहती है, आप खुद भी गूगल खोल करके वहाँ पे डीटीडीसी ट्रैकिंग डाल करके और जो ट्रैकिंग आईडी उस पर आप भर करके सर्च करेंगे तो सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि इस पीसी को कब लगाया गया है, कहाँ से लगाया गया है और कहाँ के लिए लगाया गया है। ये जानकारी आप इसमें कंफर्म कर सकते हैं। बाद बाकी अगर ये वीडियो आप तत्काल देख रहे होंगे तो ये पीसी आपको रास्ते में मिल जाएगी, और ये वीडियो अगर आप लेट देखेंगे तो ये पीसी तब तक उनके घर तक पहुंच चुकी होगी। यहाँ पे एक चीज़ और हम आपको क्लियर करना चाहेंगे कि तकरीबन हम 300 वीडियो पीछे चल रहे हैं, तो इस बात की भी पूरी गारंटी नहीं कि ये वीडियो कब पड़ेगी। ये वीडियो तत्काल भी पड़ सकती है, ये वीडियो एक महीने भी लग सकती है, ये वीडियो पंद्रह दिन भी हो सकता है कि लेट पड़े, तो इसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ क्योंकि बहुत सारे वीडियो बैक चल रहे हैं। फिलहाल उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई सवाल चल रहा हो तो आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल कर लीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी लोगों को प्यार भरा नमस्कार। जय हिंद दोस्तों।